हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने एक्सरसाइज वन पॉइंट टू कंप्लीट कर ली थी। आज हम करेंगे चैप्टर नंबर सेकंड, जिसका नाम है linear equation in one variable. तो हमें देखना है वेरिएबल्स क्या होते हैं। जो भी एल्जेब्रिक फंक्शन है हमारे X Y Z A B C D, ये सब वेरिएबल कहलाते हैं। वेरिएबल क्यों कहलाते हैं? क्योंकि इनकी वैल्यू हमेशा चेंज होती रहती है, इनकी कोई फिक्स वैल्यू नहीं है। जैसे टू की वैल्यू फिक्स है, थ्री की वैल्यू फिक्स है, लेकिन एक्स की वैल्यू फिक्स नहीं है। किसी कंडीशन में एक्स की वैल्यू टू आ सकती है, कंडीशन चेंज करने पे एक्स की वैल्यू थ्री भी आ सकती है और एक्स की वैल्यू फोर भी आ सकती है। इसलिए इनको बोलते हैं वेरिएबल, क्योंकि इनकी वैल्यू कभी भी फिक्स नहीं रहती। टू थ्री फोर फाइव ये जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू है इनको कांस्टेंट बोला जाता है। क्यों? क्योंकि कैसे भी कंडीशन अप्लाई कर दीजिए इनकी वैल्यू चेंज नहीं होती है, इसलिए हमेशा ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो इक्वेशन क्या होती है, जब भी हम किसी वेरिएबल और कांस्टेंट वैल्यू को आपस में मल्टीप्लाई करके या फिर ऐड करके हम कोई एक्सप्रेशन बनाते हैं तो उसे हम इक्वेशन कहते हैं। जैसे हमने यहाँ एक इक्वेशन लिख दी है जिसको लीनियर इक्वेशन बोलते हैं हम, two x plus three equal to five, ये हमारी इक्वेशन है। इस टाइप से इक्वेशन बनती है। एक बात ध्यान रखना, लीनियर इक्वेशन किसको बोलते हैं? लीनियर इक्वेशन उसको ही बोलेंगे जिसके अंदर वेरिएबल की जो पावर है वो पावर कितनी होनी चाहिए, वन। यहाँ पे पावर टू नहीं आनी चाहिए। ओके, जब इसकी पावर वन होती है तो इसको बोलते हैं लीनियर इक्वेशन। अगर यहाँ पे पावर टू होती तो इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं, जो कि अभी हमारे सिलेबस में नहीं है। तो हम सिर्फ लीनियर इक्वेशन के इक्वेशन के ऊपर ध्यान देंगे। तो लीनियर इक्वेशन क्या है, जिसके अंदर पावर हमेशा वेरिएबल की कितनी होती है, एक। वन वेरिएबल का मतलब क्या है, इस पूरी इक्वेशन में आपको सिर्फ एक्स ही दिख रहा है और एक्स सिर्फ एक ही वेरिएबल है। मतलब एक्स के अलावा अगर वाई होता तो दो डिफरेंट टाइप के आपके वेरिएबल होते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, linear equation in two variable. यहाँ पे अगर एक्स एक या दो तीन भी एक्स हो जाते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे three x plus four equal to five x होता है, तब भी हम इसको क्या बोलते हैं, इसको लिखते हैं वन वेरिएबल। वन वेरिएबल मतलब एक ही वेरिएबल है। कौन सा वेरिएबल है इसके अंदर, एक्स, इसलिए इसको बोलते हैं वन वेरिएबल। एक्स के साथ वाई भी आ जाता है तो क्या होता है, टू वेरिएबल। अगर इसके अंदर जेड होता तो क्या हो जाता है हमारे थ्री वेरिएबल, क्योंकि यहाँ सिर्फ ओनली एक्स है इसलिए इसको बोलते हैं वन वेरिएबल। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा two point one. Two point one के अंदर हमें कुछ इक्वेशन दे रखी है, इन इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, दो मेथड है। वो दोनों मेथड मैंने यहाँ नीचे लिख रखे हैं। तो ये मेथड है हमारा, सबसे पहला है बैलेंस मेथड। बैलेंस मेथड में क्या होता है कि आप बाज़ार में गए होंगे तो आपने कभी कुछ, अगर कोई चीज़ ले रहे हैं हम तो उसको तोलते हुए देखा होगा। तोलते टाइम देखना कि जो तराजू होता है वो तराजू दोनों साइड से बैलेंस रहता है। अगर आप उसको सीधा ही लटका देंगे तो क्या होगा, ये दोनों एकदम बराबर लेवल पे आके रुक जाएँगे, ना तो ये नीचे रहेगा ना ही ये, दोनों का लेवल एकदम सेम रहेगा। अगर आप इसमें क्या कर दे, अगर इसके अंदर आप इसका वेट टू के जी बढ़ा दे तो क्या होगा, ये नीचे झुक जाएगा। अगर इसका वेट बराबर करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे टू के जी लिखा वेट बढ़ाया इसका, तो इधर भी क्या करना पड़ेगा हमको, टू के जी वेट इसका भी बढ़ाना पड़ेगा। अगर इस वेट को आपने फाइव टाइम्स बढ़ा दिया तो कितना हो जाता है, ये टेन के जी हो जाता है, तो वापस ये झुक जाएगा। इसको इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको इस वेट को भी क्या करना पड़ेगा, फाइव टाइम बढ़ाना पड़ेगा, तब ये क्या होगा, दोनों बैलेंस में रहेंगे। बैलेंस का मतलब क्या होगा, आप यहाँ पे जितना भी वेट बढ़ा रहे हो, जिस टाइप से बढ़ा रहे हो उसी टाइप से आपको इधर भी वेट बढ़ाते रहना है, तब क्या होगा, दोनों ही चीज़ें बैलेंस रहेगी। ओके, तो ये बैलेंस मेथड कुछ इसी टाइप से काम करता है। तो इसमें हमको सॉल्यूशन निकालना है, तो सॉल्यूशन निकालने से पहले इक्वेशन देख लेते हैं हम। हमारी इक्वेशन है seven x minus nine equal to sixteen, ये हमारी इक्वेशन है। तो इस इक्वेशन में एक चीज़ ध्यान रखना, हमें क्या करना है, इसके अंदर एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, एक्स की। जब हम एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे तो जितनी भी न्यूमेरिकल डिजिट है उसको हम क्या करेंगे, इक्वल के दूसरी तरफ लेके जाएंगे। जैसे नाइन है, ये एक्स के एक्स की तरफ है, इसको भी क्या करेंगे, इक्वल की दूसरी तरफ जहाँ सिक्सटीन है उस तरफ लेके जाएंगे। जैसे सेवन मल्टीप्लाई में इसके एक्स के, ये मल्टीप्लाई में इसको भी क्या करेंगे, इक्वल में दूसरी तरफ लेके जाएंगे, लेकिन एक एक लेके जाएंगे। अब किसको पहले लेके जाना है किसको बाद में, तो सबसे पहले हम ये जो सब्ट्रैक्शन हो रहा है उसको लेके चला चले जाते हैं, फिर एडिशन वाले को लेके जाएंगे, फिर डिवाइड को, फिर मल्टीप्लाई में जो डिजिट है उसको लेके जाएंगे। या फिर एक तरह से आप अगर समझ में नहीं आ रहा है तो बोडमास का जो रूल है उसको आप पीछे से फॉलो करते जाइए तो आप इजीली कर पाएंगे। आप पहले सेवन को इस तरफ नहीं भेज सकते, आपको पहले नाइन को ही भेजना है। तो याद रखना बोडमास का जो रूल है उसको आप थोड़ा उल्टा यूज़ कर लीजिए, आपको थोड़ा हिंट मिल जाएगा। लेकिन आपको याद रखना हमेशा प्लस एडिशन वाली जो वैल्यू है उसको पहले इक्वल की दूसरी तरफ लेके जाते हैं और मल्टीप्लाई वाले डिजिट या फिर डिवाइड वाले डिजिट है उसको बाद में लेके जाते हैं। ओके, तो इसको कैसे करते हैं बैलेंस सिस्टम के अंदर। तो बैलेंस सिस्टम बहुत ही अच्छा है, बैलेंस मेथड। इसके अंदर क्या होता है, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होते हैं, उसको एकदम ईजिली कर पाओगे। कैसे, सबसे पहले हमें इस साइड से माइनस नाइन को हटाना है। तो कैसे हटाएंगे हम, हम क्या करेंगे, दोनों तरफ नाइन को ऐड कर देंगे, क्योंकि इसमें बताया था हमने अगर यहाँ पे आपने टू के जी बढ़ाया है तो इधर भी टू के जी बढ़ाया बढ़ाना पड़ेगा। अगर यहाँ पे टेन के जी है, अगर यहाँ से आपको माइनस टू के जी हटाना है और बैलेंस में रखना है तो सीधी सी बात है इधर भी क्या करना पड़ेगा, आपको माइनस टू के जी हटाना पड़ेगा, तब दोनों क्या होंगे, बैलेंस में होगा। तो जैसा कि हमने यहाँ पे क्या किया, अगर मुझे यहाँ से टू के जी वेट यहाँ से हटाना है तो यहाँ से भी मुझे वो टू के जी ले हटाना पड़ेगा। तो अगर मुझे माइनस नाइन हटाना है तो ऐसा क्या करें कि ये माइनस नाइन यहाँ से हट जाए, तो हम क्या करेंगे, इसमें भी नाइन ऐड कर देंगे और इसमें भी क्या करेंगे, नाइन ऐड कर देंगे। तो देखिए नाइन एंड नाइन ये दोनों लेस होके कितना हो जाएगा, ज़ीरो। तो ज़ीरो को अगर इसमें ऐड करोगे तो कोई मतलब है नहीं। सिक्सटीन प्लस फाइव कितना होता है, sorry nine, sixteen plus nine आपका हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो देखिए क्या किया हमने, क्योंकि हमें यहाँ से माइनस नाइन हटाना था तो हमने क्या किया, दोनों तरफ ही क्या ऐड कर दिया, प्लस नाइन ऐड कर दिया। तो ये दोनों यहाँ से तो हट गए और यहाँ पे यहाँ पे नाइन ऐड हो गया, तो ये कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव। अब क्या है, क्योंकि हमको x को सिंगल रखना है, इसके साथ कोई भी एडिशन या मल्टीप्लिकेशन कुछ भी नहीं होना चाहिए, ओनली x रहना चाहिए। जबकि क्या हो रहा है, सेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, दोनों ही तरफ क्या कर देंगे, सेवन से इनको डिवाइड कर देंगे। यहाँ पे भी सेवन से डिवाइड कर दीजिए और यहाँ से पे भी सेवन से डिवाइड कर दीजिए। तो क्या होगा, दोनों तरफ सेवन सेवन से डिवाइड करने पे सेवन और सेवन कट गए, तो ओनली एक्स रहता है और इधर क्या रहेगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन। क्या रहेगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन यहाँ पर रहेगा। ठीक है, क्या करना, जो आप यहाँ कर रहे हैं उसको दूसरी तरफ भी करते जाना। पहले क्या किया, नाइन हटाना था तो लेफ्ट हैंड साइड में नाइन ऐड किया, तो राइट हैंड साइड में भी नाइन ऐड किया। यहाँ से नाइन हट गया और नाइन यहाँ पे ऐड हो गया। अब यहाँ से सेवन हटाना है तो लेफ्ट हैंड साइड में सेवन से डिवाइड किया तो राइट हैंड साइड में भी क्या किया, सेवन से डिवाइड किया। तो यहाँ से क्या होगा, एक्स, एक्स इक्वल टू क्या होगा, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन रह जाएगा। ये हमारी एक्स की वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी, ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन, ये हमारी वैल्यू आ जाएगी। एक दूसरा मेथड होता है ट्रांसपोजिशन मेथड। ट्रांसपोजिशन मेथड में क्या होता है, हम क्या करते हैं, इन डिजिट को इक्वल की दूसरी तरफ ट्रांसफर करते जाते हैं। जैसे लिखा है यहाँ पे seven x minus nine equal to sixteen. तो सबसे पहले हम किसको ट्रांसपोज करेंगे इस तरफ, तो देखेंगे तो सबसे पहले मैंने बोला था जो माइनस डिजिट हो रही है उसको सबसे पहले कर लेते हैं। यहाँ पे माइनस नाइन हो रहा है, इसको इक्वल के दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो देखिए यहाँ पे जो ऑपरेट हो रहा है ये यहाँ पे क्या कर रहा है, माइनस, उसका जस्ट ओपोजिट ऑपरेट करेगा पीछे उस तरफ। कैसे, या माइनस यानी सब्ट्रैक्ट हो रहा है, माइनस का है, इस तरफ आएगा तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा। देखिए यहाँ माइनस का था, मैंने इक्वल की दूसरी तरफ लेके गया, इसको क्या हो गया, प्लस का हो गया, इन दोनों को ऐड कर दिया। अब क्या करना है, यहाँ से सेवन को ट्रांसपोज करना है, क्या करेंगे, यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो मल्टीप्लाई का जस्ट उल्टा ऑपरेट क्या होता है, डिवाइड होता है। यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन हो जाएगा। ओके, कुछ बच्चे गलती करते हैं, इसको सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव लिख देते हैं, तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ से अपनी जो पोजीशन है वो कौन चेंज कर रहा है, पोजीशन सी सेवन चेंज कर रहा है, इसलिए अपॉन में भी कौन जाएगा, सेवन जाएगा। आप गलती से सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव मत लिख दीजिएगा, ट्वेंटी फाइव ने अपनी जगह चेंज नहीं की है इसलिए वो हमेशा ऊपर ही रहेगा। तो क्या होगा, यहाँ पे आंसर वही आएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन सेवन। दोनों मेथड में आंसर सेम आता है। तो ये इसके दो मेथड है। तो आज आपको जो प्रैक्टिस करनी है, आज जितने भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे वो सारे बैलेंस मेथड के ऊपर ही आपको सॉल्व करते जाना है।
तो ये आपकी एक्सरसाइज 2.1 है, इसके जो क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए। ये सारे क्वेश्चन आपको बैलेंस मेथड से ही सॉल्व करना है। पीछे भी कुछ क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आप देख लीजिए, इनको एक बार आप नोट कर लीजिए। और अगर आपको कोई क्वेश्चन सॉल्व करने में प्रॉब्लम हो रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने अपना मोबाइल नंबर दे रखा है, आप मुझसे वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।